तो फ्रेंट्स मैं आज आपको दो केंडल स्टैंड बनाना स Михाने वाला हूँ ऐसे टाइप के जैसे का आप देख सकते हैं ये दोनों केंडल श्टैंड कितने खुब शुरत दिख रहे हैं तो छलिए मैं आग़ आज आपको वही बना के दिखाता हुँ तinto friends . intended holder बराने के लिए चाहिए होगा एक वोड एक खराब किलास और एक पत्जी गंडेव और फिर एक ड्लूगन ज़ले यह बनाना Start करते हैं तो friends सबसे पहले हम यह दोनों को बीच बिलाएंगे और फिर हट ग्लूग को गरम करने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले हम यहाँ पर एक कपड़ा भी छालेंगे ताकि होट ग्लू का ग्लू अपने टेबल में ना गिरे तो फ्रेंड्स अपने को कना कहां सिंपली हम अभी इसे किनारे रख देंगे और फिर एक लकड़ी उठा के उसमें थोड़ा सा होट ग्लू गन लगाएंगे और फिर सिंपली इसमें चिपका देंगे तो मैं इसको सभी में लगाऊंगा ये लकड़ियां को तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर पूरी जगा लकड़ी चिपका दिया हैं ये पूरी जगा में अब इसे थोड़ी देर सुखने के लिए रहने देते हैं तो अब देख सकते हैं, मैंने इस फूरा झाला दिया है तो फ्रेंट जब यह फैल जाए तो फिर हमें इसमें यहां चिपका तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंट मैंने इसे पूरा लगा दिया है तो अब उसके बाद हमारी इसकी बारी आती है सुखे और गीले पत्तों की तो सुखे गीले पत्तों को हमें सिंपली यहां पर डिजाइन करके चिपकाना है तो चलिए चिपका देते हैं तो फ्रेंट्स हमें इसे ऐसे चिपकाना है यहां पर पहले मैंने होट ग्लू लगा दि और डिजाइन से चिप काना है तो फ्रेंड्स अब लाश्ट टच की बारी है अब हमें इसमें केंडिल डालना है तो चलिए डालते हैं केंडल इसे अलग अलग जगा पर अच्छे से फैला दें फैलाने के बाद इसे जलाते हैं तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है इसे आप अपने घर के डेकुरेशन में जरूर रखेगा यह बहुत ही अच्छा दिखेगा जब भी आपके घर में कोई भी गेस्ट आएंगे तो तो फ्रेंड्स अब हम बनाएंगे दूसरा वाला तो अभी हमें सबसे पहले लेना होगा एक डिस्पोजन ग्लास और माचिस उसके बाद हमें इसे होट ग्लू से ऐसे लगाना होगा होट ग्लू में लगा देने के बाद हमें simply माचिस लेना है और फिर सारे माचीज को निकाल के टब्बे का यूज नहिए है उसके बाद माचीज को आपको ऐसे चिपकाना होगा आपको इसे पूरे जग़ चिपकाना है तो फ्रेंड जैसे की आप सकते हैं मैंने इसको ऐसा डिजाइन दिया है उसके बाद हमें सिंपली करना क्या है हमें एक नकली को नकली फ्लावर लेना है और इसे इसमें ऐसे करके चिपका देना है इस साइड तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने भी इसे पुरा तयार करी दिया है अब इसे सुखने की ब स्क्राइब करें शेयर करें और बेल आइकम जरूर दबाएं